नमस्तकार आज की इस नए वीडियो ट्यूटोरिल में आप सभी का स्वागत है आज का हमारा टॉपिक है पाइवर्ट चार्ट पाइवर्ट चार्ट का यूज MS Excel में हम तब करते हैं जब कोई डाटा बहुत बड़ा और कठीन होता है और जिसे एक साथ रख कर देखना और समझना काफी मुश्किल होता है तो ऐसे में हम पाइवर्ट चार्ट का यूज करते हैं पाइवर्ट चार्ट हमारे सारे डाटा को एक साथ अरेंज कर उसे आसानी से समझने लाइक बनाता है उसे समझने योग्य बनाता है तो चलिए शुरू करते हैं, जैसे कि आप मेरी skin पर देख सकते हैं, मैंने एक data त्यार किया हुआ है, इस data के अंदर मैंने अलग-अलग students का नाम लिखा है, उनके role number है, उनके अलग-अलग subjects है, total marks है, percentage, grade और इस तरह का result होगरा के options है, मेरी need है कि मैं ये compare करना चाहता हूँ, क किस student का किस subject में कितना score आया, और उसको compare करने को भी मैं chart के माधियम से दिखाना चाहता हूँ, so that मुझे आसानी हो, उसके chart के अलग-अलग chart, मैं column chart या जो भी chart मुझे use करना है, उस अधार पे मैं इस data को compare करना चाहता हूँ, उसको समझना चाहता हूँ, उसको private chart के माधियम से analysis करना चाहता हूँ, कि क्या मेरे लायक है और क्या चीज़े मुझे करनी है, so देखे कैसे शूरू करते, सबसे पहले आप जाएंगे insert menu में, और यहां आने के बाद, यहां आपको थोड़ा सा आगे आना होगा, chart के option में आपको मिलता है pivot chart, pivot chart पे जैसे आप click करेंगे, इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले मुझे इस पर click करना होगा, जैसे मैं click करता हूँ, तो आप समझ सकते है excel बहुत ही समझदार software है, यह अपने आप जो data है, उसको यह अपने आप ही select कर लेता है, और automatic उसका selection बन जाता है, जैसे selection बन गया देख सकते है, select a table or range, सबसे प analyze करने वाले हैं, data को charts के माधियम से, select a table or range, यहाँ पर आप देखिए already table 1 लिखा हुआ है, यानि कि यह मेरी इस sheet का नाम है, और नीचे आएंगे आप यहाँ पर देखे, choose where you want the pivot chart to be placed, आपको choose करना है कि कहाँ पर pivot chart को आप place करना चाहते हैं, तो एक option है कि existing worksheet पे करें, existing worksheet मतल दूँगा और वो वहाँ पर okay करने के बाद वहाँ बन जाएगा, लेकिन मेरी need है कि यहाँ पर मेरी कुछ जगे कम मिल रहा है, या मैं चाहता हूँ कि एक नए page पर हूँ, तो new worksheet मैंने लिया और okay कर दिया, जैसे okay करता हूँ आप देख सकते हैं, इस तरह से कुछ features बन के आ यह वाला आपका वो एरिया होगा जहां पर आपका चार्ट बनेगा, प्रिपेर होगा और इस तरफ आप देख सकते हैं, राइट साइट की तरफ आप देखिए, पाइवर्ट चार्ट फिल्ड दिखा है, जहां पर choose field to add to report, तो वो मुझे add करना है, यहां पर आप देख सकत तो यह Excel का कमाल है कि वो अपने आप उसने यहां दे दिया और पाइवर्ट चार्ट के option में, यानि के field list में आ गया है, यहां पर आप देखिए, drag field between areas below, so मेरा सबसे पहले filter, filter लगा होगा, filter का एक एरिया है, legends है, access है, और इसे तरह से values हो गरा का option है, मैं यहां पर शुरू क करता हूँ, जैसे माल लीजी मुझे नाम के अधार पे अगर यह compare करना है कि कौन से student का कितना marks रहा, और उसको भी मुझे करना है chart के मादें, तो मैं नाम पे click करूँगा, आप देख सकते हैं, जैसे मैंने नाम पे click करा, मेरे पास जो मेरी list में जितने भी नाम थे, वो सब यहां पे दिख गया है, मैं तो उड़ा सा इसको बढ़ा कर लेता हूँ, और उसके बाद मुझे यह compare करना है total marks का, और total marks का भी chart से, तो यह देखिए आप, जैसे मैंने यहां click किया, आप देख सकते हैं, यहां पे अजे, अमन, बगीरा और जो भी students है, उन सभी का यहां पे comparison है, यह 400 के आसपास जा रहा है, यह 350 और उससे नीचे है, उससे उपर, तो इस तरह के comparisons है, यहां पे आप देख सकते हैं, इसके अलावा अगर आप मुझे, मैं यह कहूँ कि मुझे total marks की जगे पर मुझे percentage की अधार पे chart देखना है, चार्ट में comparison करना है, मुझे analysis करना है, तो मैं यहां पे देख सकता हूँ, और अपना, जो भी मुझे इस तरह का analysis करना है, जो भी मुझे इसमें से खोजना डूनना है, वो मैं यहां से देख सकता हूँ, इसको ऐसे भी किया जा सकता है, कि अगर आप कहें, कि अलग-अलग students का comparison उसके अलग-अलग subject के आधार पे जो भी करें, जैसे मैं कि हिंदी और इंग्लिश में हमारी languages हैं, मैं इन दोनों के अधार पे यहां पे देखता हूँ, तो आप यहां पे देख सकते हैं, यह राइट साइड में आपको sum of Hindi लिखा होगा, sum of English लिखा होगा, means कि जो red color है वो English है, और जो blue color है वो आप समझ सकत हैं, और उतने English में कैसे आ रहे हैं, तो इस तरह से आप देख सकते हैं, बगीरा का सबसे बढ़िया है, यहां पे percentage रहा है, निक्की का किस तरह का रहा है, और उसमें भी English में किसकी पकड़ अच्छी है, हिंदी में किसकी अच्छी पकड़ है, इसी तरह से अगर और compare हम करे हैं, चार्ट को तुड़ावर अच्छा बड़ा बनाएं, तो हम math भी टिक करें, आप देख सकते हैं, एक student के यह तीनो, sst अगर add कर रहा हैं, तो चारो का आप comparison कर सकते हैं, science आप add कर रहे हैं, तो ऐसे आप comparison कर सकते हैं, तो आपको यह जो boxes दिख रहे हैं, जो towers दिख रहे ज्यादा marks, छोटा tower इसका मतलब है कम marks, तो यह एक option है, हमारे पास comparison करने का, analysis करना का, समझने का data के बारिकियों को, अब देखिए, जैसे यहाँ पर, मैं मान लिजी कि मैं यह हटा जेता हूं, मैं जैसे यहाँ पर जानना चाहता हूं कि कौन से subject में बच्चों के overall marks कितने ज्यादा आएं, अगर मान लिजी, मैं यहाँ पर कहूं हिंदी, तो आप यह समझ सकते हैं, जैसे अगर मैं name पर फहले click करूं, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर 10 बच्चे हैं, तो 10 बच्चे का मतलब अगर 100 marks का है, तो 9 बच्चों का अगर 100 marks का एक paper है, तो आप समझ सक तो मैं यह बताना चाहता हूं कि आप किस की subject में, आपके कौन कौन से teachers का क्या क्या subject है, और उन subjects का performance का कैसे रहा है, वो analysis करना है, तो आप एक एक करके सारी subjects पर आप click करते जाएं, जैसे आप science पर कर रहे हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप comparison कर सकते हैं, कि 900 में से कि किस teacher का सबसे बड़िया performance रहा, तो देखें, आप English का सबसे बड़िया performance रहा, second number पर आप समझ सकते हैं, math का performance रहा, और सबसे जो कम छोटा tower जो दिख रहा है, छोटा column दिख रहा है, वो है आपका sum of SSD, तो आप ऐसे, अगर आप principal हैं या इस तरह कि आपकी need है, कि आप compare करके teachers को ये बताएं कि देखें, आपका performance कैसा रहा, कौन teacher top पे है, कौन bottom पे है, और इस तरह का, तो आप ऐसे comparison भी कर सकते हैं, for all देखें, तो ये वो तरीका है, जिससे हम Excel के अंदर, पाइवट चार्ट का use करके, अलग-अलग तरीके से data को analyze करते हैं, उसको समझते हैं, और उ useful tool है, अगर आपने पाइवट चार्ट सीख लिया, तो डेटा को compare करना, compare करके उसको present करना, audience को या जिसको आप समझाना चाहते हैं, अपने reporting heads को, बहुत अच्छे से आप चार्ट के मादियम से, पाइवट चार्ट के मादियम से अपनी बात रह सकते हैं, strongly रह सकते हैं, so overall की रहा हमारा पाइवट चार्ट, I hope कि आज की इस वीडियो से आपको काफी कुछ सिखने को मिलेगा, thanks for your time.